अभी टाइम बज रहा है आठ बज के 38 मिनिट्स तो आज का मेरा प्लान है कि मैं जा रहो आज एक्टोर करने सावडा वाटरफाल सावडा वाटरफाल है वो कंकवली में है कंकवली सिंद दुरूक में महारस्टा में तो बिचोलिम से मुझे एप्राक्स लग जाएंगे क्योंकि वह है 120 किलोमीटर फ्रम बिचोलिम वाज चोड़ा टाइम हो गया सबोटने के लिए तोड़ा कल लेड़्स होया था चलते हैं वैसे तो पहुंच जाएंगे हम दो गंटे में इसे कुछ नहीं पूरा आइवे है कि हम बिचोलिम में यह आप देख सकते हो यह बिचोलिम सिटी यह बिचोलिम बस्टेंड यहां से लेना है मुझे राइट यहां से फिर से लेना है मुझे राइट है चोड़काट रूट है तो मैं पहुच जाओंगा बांदा में हाइवे पे गोवा मुंबई हाइवे कि उस चार से जाओंगा तो थोड़ा मुझे लॉंग पड़ जाएगा इसलिए मेरे लिए शौड़कट है मैं अपके साब से शौड़कर दिखा रहा था मैं जा रहा हूं भी दोड़ा मरक से तो आगे पेटरपम है यहां फियॉल अप करेंगे क्योंकि अब भी गाड़ी रिजर्व हो गई तो मुझे यहां पर फियॉल अप करना पड़ेगा अब फियॉल अब हो चुका है अब चलते आगे आज मेरे साथ है मेरी बैन राइड पे मेरे सिस्टर तो उसको मैंने ऐसे ही कल कॉल किया था क्या फ्री है मेरे साथ आने के लिए आज उसने बोला हां क्यों नहीं अपकोस उसने आज शायद लिया होगा अब यह पहुच गए है दोड़ा मरक यह आप देख सकते हैं दोड़ा मरक में सिटी है और यहां से मुझे लेना है लेफ्ट कि इस ट्रेट रोड़ है यह रोड़ आगे जाके मिलेगा गवा मुंबाय वे पर एंद ठोड़ा अच्छा है थोड़ा दोड़ा मरक जो में सिटी एन वह रोड़ बहुत ही खराप था लेकिन अभी आगे जाके थोड़ा रोड़ अच्छा है एएसे रोड़ मिलने जाए तब यह यहां जाता है राट करने के लिए थैंप टाइम वेश्य नहीं होता है जो रोड़ पर बहुत पैची से तो टाइम बहुत ही वेस्ट होता है देखें के ऐसे रोड़ आगे किदर तक है चुर्थ आगे थोड़ा खराब है मुझे पता है कि मैंने लास्ट टाइम इस रोड से में गया था अम्बूली रैड की थी तो दखेंग आपे जाके लो प्रेंट्स अभी मैं यहापे रूख गया था पाज मिनिट के लिए अभी मैं पहुच गाया हूँ बंदा के आसपास तो मुझे थोड़ा ना आपको मेरे यूटूब चैनल के बारे में पतर हूँ मेरा यूटूब चैनल है वह बेज वान मोटो व्लोगिंग डिफ्रेंट ऑट्रफर्स अब गोवा मैं जितना घुमा होना ऑट्रफर्स देखा है और सब कुछ मैं अभी यूटूब पे शेर कर द दो नहीं है प्लीज सपोर्ड मी गाइस जो मेरे साथ मेरे बैन यह आप देख सकते हैं आज मैं उसका भी थोड़ा इंट्रो कर दूंगा आपके साथ तो यह आज हम जा रहे हैं उसके अपर आप जल्दी ही देख सकते हैं कि हम पॉइंट शुम्डर है लाज जवाब है तैं यह बांदा में सिटी है सो यहाँ से लेना है मुझे राइट अब श्रेट आइवे हैं सो रोड भी अच्छा है कि पोड़ा क्लाइमेट भी अभी क्लियर है लेकिन अलकी अलकी पारिश हो रही है कि अब तो बांदा से है साउड़ ओट ओफ वाल एपरोक्स 75 किलो मिटार तो मुझे और लगें के कि अब देख सकते हैं कि अभी क्लाइमेट है वो पूरा क्लियर है और राइड में तो बहुत ही मजा आ रहा है क्योंकि यह राइड आफटर लॉंग टाइम है लास्ट एक मुएने से मैंने एक भी राइड नहीं की थी तो यह मेरे पहली राइड है है कि अब कर देख से फॉर्टी टू किलो मेटर रत्नागेरी वान सेवेंटी किलो मेटर मुंबाई फॉर्ट सिक्स्टी फाइड किलो मेटर मुझे तो सिर्फ जाना है कंड़कोली में तो कंड़कोली है 47 किलो मिटर को आप अब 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 तो अब आए अब है कोवा मुंबा अब आए अब रोड की कंडिशन भी ठीक है सब कुछ कुकि नहीं रोड बनाए तो पतने मुझा आगे कि इतने तक अच्छा रोड है शायद महाट तक है राइगाड महाट तक उसके आगे फिर से कराप है इसो काम चलों य पहुच्छ गया है और अब हम पहुच्छ चुके है कंकवली में एंटर कर दिया है तो यहां से अभी तक सावडा वाटरफॉल 16 किलोमेटर तो यहां से हम कभी लेना पड़ेगा लेफ्ट अभी यहां से अब जिक सकते आगे लिखा है मांबस थे कभी है स्वार्ण वार्णावज सौनैंटर सुने क्लों ट्रफॉल मेरे पीछ क्छे और गोवनी तक तक फिक के विना मोड़ी में देटारं से लगे दозм़फर जाना पड़ेगा इस सान बोर्ड भी है सो Persia वहाँ पे लिखा है निसरगया रम्या सावडाव दबदबा तो चलते हैं अभी तो आईवे से अंतर लेने के बाद आपको चोटा सा रोड मिलेगा नेरोटेप रोड है यह विलेज वाला रोड है तो आईवे तो वहाँ पे खतम होता है आप देख सकते हैं यहाँ पेली का इस सावडाव दबा आईवे सकेल स्टेट वाव अब देख सकते हैं यहाँ पे में पी ड्रोन फ्लाय करना वाला हूँ व्यू तो बहुत है अच्छा मिल जाएगा तो आपको भी देखने को मिलेगा कि ड्रोन शॉट पर कैसा तो दिखता है यहाँ का व्यूव वाओ बहुत है अच्छा है ब्यूतिफुल विलेज शावडाव। विलेज शावडाव। प्रहाट एक कर से अजय कास्ट पीजाएंग एक साथे ऑल स्टेलइट सुड़ड चाईट प्रोड प्रोड़ेशों आप लोगों ने तो देख लिया होगा सो अभी हम जा रहे हैं सावडा और रफल पर यहां से लेना है फिर से लेफ्ट सो फाइनले हम पहुस्के है सावडा ओटरफॉल पर अब जा रहे हम नीचे वाटरफॉल देखने के लिए ब्यूटिफुल ओटरफॉल सावडाव पाउन वड़ पाहल अभी हम यहां पे ठोड़े टाइम रुखेंगे एंजोए परेंगे अच्यचे ड्राउन श्रॉटल भी लेंगे और आपको दिखाएंगे कैसा दिखता है सावडा ओटरफॉल यहां पी हो रहा है मारे अटरफॉल प्लाइग पुट अीज़ पीज़ प्लाइब अीज़ प्लाइब तो दोस्तों आपने तो ट्रॉण शॉट देख लिए होगे इस वीडियो में हमें और आपको भी दिखा दिया है और तो हम अभी जा रहे हैं जाके आगे मिलते तो दोस्तों आप यहां पे वन डे की राइड प्लान कर सकते हो अच्छा स्पॉट है आपको यहां पे आने के लिए मतलब कर सकती हो एक दिन में होता है और अराम से हो जाएगा सो दोस्तों आपने देख लिया होगा सावड़ा ओटरफल कैसा दिखता है मैंने सब कुछ बताया होगा आपको पहले से लब एंड टक सब कुछ बताया होगा आपको वीडियो अच्छी लगी तो मेरे यूटूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और वीडियो पर कमेंड करना मत बूलगा तो मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए लाटा गुड़ बाई आपको पर कमेंड करना और वीडियो पर कमेंड करना मत बाई